Hello friends, welcome to eclasses. आज मैं आपको बताऊंगा मैथ की Worksheet no.76, डेट है 27 जनवरी, ठीक है। जो चैप्टर है 14 से रिलेटेड है, ठीक है। इसमें आपको Mean दिया है और वैल्यूज़ निकालना है, फ्रिक्वेंसी की वैल्यू बताइए क्या होगा, ऐसा कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, ठीक है। तो ये मैं करा चुका हूँ पहले Mean, तो आपको तो Mean होता था sigma F I X I upon sigma F I, जैसे कि ये फॉर्मूला गिवन है आपको। यहाँ पे वैल्यूज़ डाल रखी हैं, ठीक है। तो 0 से 20, 20 से 40, 40 से 60 ये वैल्यूज़ है। इनका वर्ग अंतराल यानी एक्स आई निकाल लेंगे। एक्स आई क्या होगा, जीरो प्लस बीस, बीस ही आया, बीस का आधा दस आ जाएगा, जैसे कि 10 है। अब बीस बीस का अंतर है तो बीस बीस के अंतर पे आप निकाल देंगे 30, 50, 70, 90, फिर इनकी गुना कर देंगे 17 धाम 170, बत्तीस तिया छियानवे, ऐसे करके गुना करते चल जाएंगे, ये आ जाएगा। अब इनका क्या करते हैं हम, समेशन निकालते हैं। समेशन यानी सम कर देंगे, सम निकाल के डिवाइड में रखेंगे, Mean के बराबर वैल्यू रख देंगे, जैसे कि Mean 50 है तो 50 के बराबर रख दिया, सॉल्व कर दिया क्योंकि वैल्यू 28। चलते में आधा ही होता है Mean. अब हम पौधों की संख्या बता रहे हैं, तो पौधों की संख्या 0 से 10 तक में ये है, 10 से 20 ये है, तो वर्ग अंतराल निकाल लेंगे। एक्स आई कितना हो जाएगा, 0 से 10 तक में 5 आ जाएगा, दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड करना है, 0 प्लस 10 10 ही होता है और 2 से डिवाइड करा 5। अब यहाँ से 10 10 का गैप है तो 10 10 के गैप पे वैल्यूज आ जाएंगी 15, 15 के बाद 25, 25 के बाद 35, 35 के बाद 45, ये वैल्यूज आ गई। अब एफ आई एक्स आई निकालेंगे तो गुना करके लिख देंगे। एफ आई एक्स आई हो जाएगा सात पंजे पैंतीस, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, पंद्रह पच्चीस पिछहत्तर सैंतीस, तीन सौ पिछहत्तर आ जाएगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट आ जाएगा 45 और 31, 315 आ जाएगा। उसके बाद 495। अब इसे हम क्या करेंगे, टोटल कर लेंगे। टोटल कैसे करेंगे, 5 10 15 20 0 2 कैरी, 11 12 19 21 चौ इक्कीस चौबीस दो छः नौ बारह तेरह, तेरह सौ चालीस इसका आ गया, ठीक है। सिग्मा एफ आई एक्स आई आ गया हमारे पास 1340। Mean कहता है कि सिग्मा एफ आई से डिवाइड कर दो, यानी जितने वैल्यू बंदे हैं, जितने घरों की संख्या है यहाँ पे, उससे डिवाइड करनी पड़ेगी, ठीक है। तो सिग्मा एफ आई को जोड़ लें, 15 30 20 50, 50 से डिवाइड करना मैंने आपको सिखाया शॉर्ट ट्रिक में, 2 से गुना कर देंगे इस वाले नंबर में, तो तेरह दूनी छब्बीस आठ और दो जीरो लगा देंगे तो 26.8 इसका आंसर आ जाएगा। ये आप शॉर्ट ट्रिक में जाके चेक कर सकते हैं आई बटन पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम, इसके अंदर क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको पहले से ही Mean दिया है 25.2, वर्ग अंतराल आपको गिवन है 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, बारंबारता एफ आई भी दिया है। तो सबसे पहले हम एक्स आई कैलकुलेट करेंगे, तो एक्स आई होगा यहाँ पे 5, उसके बाद बीस बीस का गैप, दस दस का गैप है तो 15, 15 के बाद 25, 25 के बाद 35, 35 के बाद 45, ये हमारा आ जाएगा।
अब हम क्या करेंगे, एफ आई एक्स आई निकालेंगे। F I X I mean निकालने के लिए चाहिए होता है, तो पाँच अट्ठे चालीस, बारह पंजे एक सौ अस्सी, और ये हो गया पच्चीस हम ढाई सौ, मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तीन सौ पचासी, और उसके बाद लास्ट में फोर्टी फाइव के, ठीक है, ये भी मैंने मल्टीप्लाई कर दिया। आगे बात समझ में आपको कोई डाउट हो तो बताइए। अब क्या करना है, sigma F I X I निकालना है। सिग्मा एफ आई एक्स आई क्या होता है, सम कर देते हैं, तो सम कर दो इनकी वैल्यू क्या आ जाएंगी। अब यहाँ पे देखिए पाँच जीरो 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 पाँच, ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा इसे लिखता हूँ पाँच, ठीक है। उसके बाद आठ पाँच तेरह इक्कीस पच्चीस पाँच, दो कैरी है, पाँच सात आठ, आठ सौ पचपन प्लस फोर्टी फाइव के मेरा यहाँ पे वैल्यूज़ आ गई, ठीक है, सिग्मा एफ आई एक्स आई के। अब मैं कह रहा हूँ सिग्मा एफ आई कितना होगा, तो सिग्मा एफ आई भी मैं निकाल लेता हूँ, फिर डिवाइड करके वैल्यूज़ रख देंगे। सिग्मा एफ आई हो जाएगा बारह आठ बीस तीस इकतालीस प्लस के फोर्टी वन प्लस के, ये वैल्यूज़ आ गए मेरे पास, ठीक है। समझते हैं अब आगे। अब मैं कह रहा हूँ Mean जो है वो ट्वेंटी फाइव पॉइंट टू है, तो यहाँ पे Mean की वैल्यू जो होती है वो क्या होती है पहले समझ लें। Sigma F I X I upon sigma F I, ये Mean दिया है कितना, twenty five point two, twenty five point two. तो मैं ट्वेंटी फाइव पॉइंट टू की वैल्यू बराबर में रख दूंगा ये पूरा आठ सौ पचपन प्लस फोर्टी फाइव के अपॉन में forty one plus forty one plus के या नाइन के, चेक करना पड़ेगा। आ, सिग्मा एफ आई कितना हो रहा है, फोर्टी वन प्लस के, ठीक है, चलिए के हो गया। अब इसके क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे आप तो फोर्टी वन के टू फाइव टू से मल्टीप्लाई करनी है, तो टू फाइव टू तो मेरा रहेगा और क्रॉस लगा के चार गुना कर देंगे, चार दूनी आठ, चार पाँच बीस, दो, चार दूनी आठ दस, इतना आ गया, दो तेरह तीन जीरो वन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई करने के बाद one zero three three point two, ठीक है, और ये प्लस पच्चीस पॉइंट दो के, पच्चीस पॉइंट टू के। अब इसकी मल्टीप्लाई हो चुकी है, इसे लिख देंगे आठ सौ पचपन प्लस पैंतालीस के, इसमें कुछ नहीं करना। के वाली वैल्यू एक तरफ लेके जा रहा हूँ, तो इधर ये छोटी है, इसको इधर लिख रहा हूँ मैं पहले, तो फोर्टी फाइव के पहले लिख लेता हूँ, फोर्टी फाइव के माइनस ट्वेंटी फाइव पॉइंट टू के इक्वल होगा, यहाँ से ये इधर जाके माइनस होगा, तो one zero three three point two पहले लिख रहा हूँ, माइनस आठ सौ पचपन, ठीक है। अब मैं इसे सॉल्व करेंगे, सॉल्व करके इसमें से पैंतालीस में से छब्बीस ही घटा दो, तो पैंतालीस में से छब्बीस जाएंगे तो कितना आ जाएगा, उन्नीस आ जाएगा, ठीक है, और पॉइंट आठ के, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ तक। अब उसके बाद हम इसमें से ये घटा रहे हैं, तो आठ सौ पचपन घटाओ एक हज़ार तैंतीस में से, तो मैं इसको इधर लिख रहा हूँ, पेन तो चल नहीं रहा, क्या हो गया दिक्कत, चेक करते हैं। अब इसमें घटा दिया हमने आठ, इसने इसे कैरी दी होगी, ठीक है, तो सात नौ में से इसने कैरी दी होगी, one seven eight point two आ जाएगा, ठीक है।
क्लियर। अब मैं यहाँ पे अगर पॉइंट से पॉइंट हटाऊँ या फिर के की वैल्यू निकालूँ तो 178.2 अपॉन 19.8, पॉइंट से पॉइंट हट गया। इसे डिवाइड कर सकते हैं, मैं इसे दो से काट रहा हूँ, ठीक है। अगर आपको समझ नहीं आता दो से ही बेसिकली काटो, समझ में आ जाता है तो ठीक है। वैसे ये ग्यारह से भी कट सकते हैं, मैंने देख लिया, क्योंकि ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल मैंने सिखाया हुआ है वीडियो में, आप आई बटन पे चेक कर सकते हैं। दो नीम अट्ठारह और फिर से दो नीम अट्ठारह, यहाँ पे दो से काटा, दो अट्ठे सोलह, फिर आएगा आपका दो नीम अट्ठारह और दो एकम दो। अब देखिए नाइन, ग्यारह से काटा नाइन और ग्यारह से काटा एट्टी वन बार में चला जाएगा। अब ये नाइन से नाइन बार में चला जाएगा, तो के की वैल्यू फाइनली आपके पास आ जाएगी नाइन, ठीक है। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में टाइप करना। और यहाँ पे आज होती है आज की Worksheet ख़त्म। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करें, सब्सक्राइब।